जन्पद मुरदबाद में सेंपल लेने गई स्वास्ती विभाग के टीम पर हमले से संबल की स्वास्ते कर्मी भी चिंतित हैं देश के विभिन राज्य में कोरोना योध्धाओं पर हमले और बस्तुलूकी की कज़्वीरे सामने आ रही हैं सामने आया था जिसमें कोरोना जैसे घंबी विमारी से जानगावाने वाले एक व्यक्ति के परिजिनों के सेंपल लेने के लिए स्वास्ते विभाग के टीम पर हमले के बाद हम लोग भी अपने सुरक्षा को लेकर चिंति थे कोरोना जैसे घंबी विमारी के समय में भी हम लोग अपने परिवारी को चिंता छोड़कर देश की सेवा कर रहे हैं लेकिन उसके बाद भी डॉक्तर और पुलिस कर्मियों पर हमले हो रहे हैं जो की गलते इसलिए हम अपने फून सुरक्षा की मांग करते हैं मुरादावाद में जो घटना हुई है डाक्टरों पर जो हमला हुआ है स्वास कर्मियों पर उसके बारे में आपकर क्या कहना है देखिए मेरा उस पर बहुती कठोर विचार है कि जो घटना हुई है वो बहुती दुस्ताहसिक और बहुती गंबीर घटना है हमारे जितने भी चिकिस्तास्वास के कर्मचारी अगर उन पर ऐसे बारदात होती रहेगी तो कोई भी आदमी जो है बैसी इस कोरोना जैसी भे सब्सक्राइब कर्मास्य सेट्वेशन उत्तर प्रदेश की तरफ से आज हमारे जो है वो प्रदेश अद्यक्ष आद्रणियाद ड्यक्टर संदी बढ़ोला जी ने भी ये कहा मरादाबाद के सीमो और वहां के अपर जला नेदेशक से मिलकर जो है वो बारता की है और अगर एसी कोई भी घटना होगी तो उसके लिए फिर हम लोग काम करने पर काम ना करने पर बात दोंगे हम यह चाहते हैं कि हम लोग जो है वो पूरी तरीके से प्रदेश के और जितने भी हमारे स्रक्षा कर्मी हैं उनका भी पूरा सहयो हो हमारे साथ जिसे कि हम अपने काम को ठी कारियेप का न्यम दे शोले हैं जी ठीक ही ओके दो